एलो डियर फ्रेंड्स मैं मान्मिन परताबसिक आप आप सवीका सागत करता हूं नॉलेज हाउस में और आशा करता हूं आपने अनुग चैनल सस्क्राइब किया होगा दोस्तो अगर आपने अमने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरं सब्सक्राइब को बटन जो पहले ख़बर है वो इस्टेट टोल इडेटपाई इलीगल इमाइडेट सटीग है तो थोड़ा से इसका पहले बैक्ग्राउंड देख लेते हैं पहले हुआ क्याता है जो मैमार है हमारी इंडिया के बगल में है तो मैमार में मुसलिम्स के लिए काफी वाइलेंस स्टार् करने लगे और फिर जो इंडियान गवर्मेंट थी उन्होंने देखिया पिछली साल की बात है अगस्त नौ की लास्ट एर एक और पास किया कि जितने भी रोंगया मुसलिमें इन्हें रिपोर्ट कर दिया वापस मिम्मार के अंदर पर फिर इन्होंने देखिए क्या हुगा कि काफी लोगों ने सुप्रीम कोट में फिर इस पर केस दर्ज कर दिया और सुप्रीम कोट ने फिर इस ऑर्डर पर स्टे लगा दिया कि आप अभी ऐसा नहीं कर सकते हैं पर अभी देखिए फ्रेश एक और निकला है गवर्मेंट के द्वारा कली आया है इसमें देखिए इसमें जितने भी स्टेट हैं तो फिर चलिए देखते हैं कल की ओर्डर में क्या लिखा है इन्हों देखिए तो हो मिनिस्ट्रिया आस्था स्टेट गवर्मेंट तो कैप्चर द बायोग्रोफिक अन बायोमेट्रिक पर्टिकुलर्स ऑफ इलीगल इमाइग्रेट्स एंड इसमें कि इन्हों ने कहा है कि जितने भी इलीगल इमाइग्रेट्स एंडिया के अंदर उनका बायोग्राफिक और इसमार्यों की पर्टिकुलर्स और उनकी बाहर्र रखिए अपने पास और उन्हें पर्टिकुलर लोकेशन से बाहर ना आने दीजिए जिसे कल को उन्हें रिपोर्ट करने में दिक्कत ना है ठीक है तो देखे दोस्तों काफी लोगी सोच रहोंगे कि यार इंडिया को रखने में क्या दिक्कत है जब कुछ लो मतलब किसी हुमन राइट्स के बारे है तो देखे बात इतनी हुती कि अपनी आप देखिए इंडिया क्या लोग और आ जा रहे हैं के आप पर आप हुथा यहां दे रहा हूं कि आप हमारी जनता खुद भूखी है खुद विरूजगार है हमारी गवर्नमेंट अपीने नहीं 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 देपारी है इने नहीं के पार्ट थे ही नहीं ठीक है तो यह गौर्णमेंट का अपना पॉइंट ऑफ यू जो गलत भी नहीं का जा सकता इसके लावा देखिए अब तक 2012 से लेके अब तक अराउंड चालीस अजार आ चुके हैं रोहिंग्या मुसलिम इंडिया के अंदर और यह देखिए तो अफिशल डाटा है काफी लोग छुप छुप के आखी दो धर बसे होंगे और देखिए बांगला देशी तो हमारी इंडिया में और इंडिया में इसमें क्या होता है इसके नेपाल के बीच में देखिए दोस्तों में बात यह कि जब पिछला इनका टैंचर था दो चार पंदरा से सोला के आराउंड जब इनकी यह थे तब नेपाल में आप देखिए आप एकनॉमिक ब्लॉक लेट हो गया था काफी एकनॉमिकली वीक हो गया था नेपाल और अब उसी को यह उठाने कोशिश कर रहे हैं इसलिए इंडिया आ रहे हैं बढ़ाना चाह रहे हैं जब से यह पीम बने उसके बाद इनकी पहली मिटिंग है इंडिया में और इकनॉमिक ग्रोथ करना चाह रहे हैं अपनी हो में चीज है कि दिखे जब पिछली बार थे तो क्रिप हैं दोनों लोग आपस में बाते करेंगे ने मुझी जी और यह और लेट सी इसमें क्या मतलब क्या-क्या इनका पस एक पैक्ट्स होते हैं फिर देखे एक और आज की बड़ी ख़बर है डॉलाल ट्रॉप ने बड़ा निर्ना लिया चौकाने वारा निर्ना लिया और आश् कौन कौन इमेल आईडी यूज करी हैं अगर आपने जूट भी बोल दिया कल को प्रॉस वरिफागा तो फिर आपको दिक्कत हो जाएगी पिर यहां देखे सारी बाते हैं यहां पर देखिए दा ट्रॉम एडिस्टेशन वांस टू यूस वीजा अप्लिकेंस तू अब में कि यूएस तो अपनी करता है यह अपने वर्ची चलाता है तो क्या गलत सही लेकिन आप किसी के पर्सनल चीचे मांग रहे हो लेकिन हां मोई लंबर और इमेल आईडी इंग स्टिल बैटर पर अगर अभी कल कोई गहीं कि आप पूरे फेस्बुक के डिटेल दिखा हो सब कर कर रहे हैं कभी यह दूसरे देश की डिप्लोमेट्स को वापस कर रहे हैं और इस सब देखिए कराधारा उस सरकत का जो रशिया ने यूके की सौयल में किया ता जो अपने किस्पाई को इन्होंने पॉईजन देके मरवा दिया था जो की एक्सप नहीं कर रहे हैं और इसी क इनके किलाफ उतरा हुआ है दिप्लोमेट्स को इनके सस्पेंड कर रहा है इनके कंट्री में वापस भेज रहा है एक मैसे चो करना चाहरा है इनए कि हाँ आपने गलत किया है पर रश्या देखे मानने वालों में से तो हैं नी किसी से कम है नी इनके पाद भी सारे नुकलियर वेपन्स है सब कुछ है तो अब यह भी देखिए अपने चौड में हैं और सब को वापस करने में यह भी लगे हो है तो जैसा लोग कर रहे हो वह उनके साथ कर रहे है और देखे जितना इसमें UK नहीं हो रहा है ना उतना यूएस अक्टिव हो चुका है और में चीज रहे है तो अब यूएस इतना एक्टिव है तो रश्या कैसे पीछे रहेगा तो और ऐसे देखिए ऐसे इंसे ने कोई भी कंट्री अपना नाम ले ही नहीं सकती है जैसा कि अभी आपने खुलबशन जाद हो का नाम सुना ही हो का जो रॉक के हमारी एजेंट थे तो अब देखे वह एक्सप्ट इंडिया नहीं कर रहे हैं यह रॉक की एजेंट थे यह बात आस तक प्रूफ नहीं है पर अगर मैं कहा रहा हूं चांसेज भी होंगे तो में बात यह होती है कि जैसे जितने भी नैशनल के जो भी ऐसे मुद किसी को मारते हैं या कुछ भी करते हैं तो आप मारा के लॉस के साथ छेड़ चार कर रहे हैं और ऐसे आपने चाहिए कितना भी बड़ा काम किया हो लेकिन वो देश के लिए नहीं एक्सप्टेबल है तो में इंची जहां भी यह तो रशिया आप अगर मानना भी चाहे तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुए है महाँ साब उसको जॉइन कर लीचे महाँ पर हम सारी PDF प्रोवाइट कर आते हैं और देखे दोस्तों आज हमने हमारा Facebook पेज स्टार्ट किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुए है तो Facebook पेज को लाइक कि पर देखे पीछे रीजन यह कि इंडिया ने इनिशेट किया था और बात यह कि जो पाकिस्तान है अची टेट में वहर जगा जाता है जैसे कहीं भी मिटिंग हो रही है कुछ भी हो तो वहां वह जम्मो कश्मीर का मुद्ध उठा देता है जो कि जम्मो कश्मीर उनका कभी ह था ही निना है तो इंडिया ने उसी के खिलाफ ऐसा किया कि इनकी डिप्लोमेट्स को बैट ट्रीटमेंट करना स्टार्ट करती है फिसके पाकिस्तान भी करने लगा और इसके पीछे दूसरा रीजन है कि बीजेपी गवर्मेंट अब जानती है एलेक्शन आने वाला है तो इसी के 1992 कोर्ट of conduct के ठुरू ही जितने भी diplomat होते हैं जो भी किसी country में जाते हैं तो उनके relation रूल से Regulation होते हैं यही वह law है जिसके उपर सारा जो diplomats है उन पर जितने भी law applicable है जैसे उनको regulate होना है वो 1992 code of conduct के थुरू ही होंगे ठीक है तो देखिया अब इंडिया पागिस्तान ने सोचा है कि हाँ चलो यही जो हो रहा इसको हो खतम किया जाए बात करी जाए तो यही यह नहीं हो जाए ठीक है इसके इसमें इंपोर्टेंट आप लोगों के लिए आपको फिर बता रहा हूं कि जो डिप्लोमेट्स के रिलेशनशिप होते हैं किसी कंट्री में वह 1992 कोड अफ कंडक्ट वियना कंवेंशन से जो आया था इसके थूरू देखे जाते हैं ठीक है तो इसे ध्यान रखिएगा अब देखिए दोस्तों काजी रंगा फाइंड से डिजन टू बी हैपी जो हमारा का अब देखिए लगबग आप मान सकते हैं 2645 जिसके अंदर काजी रंगा में काफी जाता है सबसे आदा आप कह सकते हैं काजी रंगा में तो देखे जो काजी रंगा है वहाँ पर इस बार जो राइनसौरा से उनकी संख्या बढ़ी है 2015 में देखिए जितनी थी उससे इस बा 2401 थी और इस बार यह हो गई है 2413 यह 2015 की बात है और इस बार 2018 में इनकी संख्या बढ़ गई है तो एक अच्छी बात देखिए यहां फाइनली रेनसौरा से संख्या बढ़ी 12 संख्या बढ़ी है इसके लावा देखिए जो सैंसास हुआ है यह एक पीबोटा वाइल सेंच् थी थी 2012 में अब वहां पर हो गई है 102 ठीक है तो यहां भी देखिए संख्या बढ़ी है और एक मानलस नेशनल पार्क है जिसमें अभी अगले महीन होना है तो में जो चीज है यहां पर देखिए दोस्तों यह है कि जो डाइनसौरा से संख्या असामा बढ़ रही है और कितन हो और देखिए जो मेन आपको इक चीज वाल आद रखनी है कि एस्टीमेट जो आसाम में आजकी डेट में जो राइनसौरा से वह दोग्टर राजन परसाद के बारे में ठीक है इदिक है जो हमारे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया रह चुके हैं यह तो इनके आर्म जान लेत यह तो इस नहीं लुगा और 50% तो ज्यादा सेलरी नहीं लूँगा और जब इनका करियर एंड हुआ, मतलब 12 साल का जो इनका टैंचर था, वो खतम हुआ, तब जो इनकी टोटल सेलरी थी उसके पच्चेस परसेंट सेलरी ही उस टाइम तेक इनों ने ली थी समझने हैं आप मेरी बारा साथ में जितने में इनके सैलरी होनी चाहिए थी उसका सिर पच्छेस परसंट ही इन होने लिया था और देखे जो उस टाइम में प्रेसिडेंट के सैलरी होती दस अजार होती थी तो देखे राजन परसाथ का वेक्षिट करा रहे हम सभी जानते हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी होगी है वहां से हमारे फीजूप प्रेज को जॉइन लाइक कर सकते हैं हमाँ टेलीग्राम ग्रूप को जॉइन कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा बैल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा मिलते हैं फिर मेरी अगल अरी वीडियो में तब तक जाहिन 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 बाहता है